टॉप फाइव बेस्ट बाइक इन इंडिया अंडर 350 तू 500 सीसी और आज के इस वीडियो में हम लोग इसी टॉपिक को पर बात करने वाले हैं बट उससे पहले मुझे आपको कुछ बताना है हो सकता है आप मेंसे कुछ लोग मुझे पहले से ही जानते हूँ बिकास अभी आप जिस चैनल पे हो से आटो मुबाइल यह मेरा सेकेंडरी चैनल है और जो मेरा फर्स चैनल है और जो मेरा में चैनल है वो है टेकनिकल लाइफ उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया है हो सकता हो वहां से कुछ लोग मुझे जानते हूँ अगर आपको टेकनोलजी रिलेटेट वीडियो जो है अगर आपको पसंद आती है अगर आपको टेकनोलजी में इंटरेस्ट है तो आप जो मेरा में चैनल है वहां पे जाके चेक कर सकते हो बट अब उन लोगी बात कर देते हैं जो कि मुझे नहीं जानते हैं So let me introduce myself, my name is Arun Singh और ये है मेरा चैनल S.A. Automobile मैं चैनल के बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा क्योंकि आपको नाम से पता चली गया होगा कि इस चैनल पे आप लोगों के लिए मैं इस चैनल पे लेके आता होगा Automobile से लिटेट वीडियोज अगर आप थोड़ा सा भी इंटरेस्ट रखते हो Automobile में तो I hope कि आपको मेरी ये वीडियोज पसंद आएंगे और आप मुझे और मेरे चैनल को और मेरे कंटेंट को सपोर्ट करोगे अगर आप और जानना चाहते हो मेरे बारे में तो आप मेरा मेरे चैनल विजट कर सकते हो और अगर आप इस चैनल के बारे में जानना चाहते हो तो मैं जादा टाइम आपका वेस्ट नहीं करूंगा आप सीधा चैनल के अबाउट में जाकर रीड कर सकते हो सो अब मैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए जली से वीडियो को शुरू करता हूँ सो मैं ये मान के चलता हूँ कि आप अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप लेना चाहते हो एक बाइक जो की 350 से 500 CC के अंदर हो और साथे साथ मैं ये भी मान लेता हूँ कि आपके लिए बज़ेट जो है वो ज़्यादा मैटर नहीं करता होगा सो हमारे काउंडाउन में जो 5 नंबर पे जो बाइक निकल के आती है मैं आपको दिखा देता हूँ ये हमारे काउंडाउन की 5 नंबर की बाइक है एंड इसकी मैं आपको सबसे पहले प्राइस से आपको मैं इंट्रिद्यूस करा देना चाहता हूँ इसका जो आपको एक शोरूम प्राइस आपको जो देखने को मिल जाएगा वो है 1,86,811 रुपीज अगर आपका बजेट है 2,00,000 से कम तो आप इस बाइक को भी एक बार देख सकते हो इस बाइक का जो लुक है वो आपको थोड़ा सा ओर्ड स्कूल टाइप पे मिल जाएगा और अगर मैं आपको ले चलो स्पेसिफिकेशन की तरब तो इसमें आपको 411cc का आपको एक इंजिन देखने को मिल जाएगा अगर आप करना चाहते हो एडवेंचर और आप आफ रोडिंग में थोड़ा सा इंटरस्ट रखते हो तो ये आपके लिए काफी सही बाइक करेगी क्योंकि इसका हाई ग्राउंड क्लेरंस है आपको इस बाइक में जो कलर्स देखने को मिलेंगे वो है ब्लैक हो गया वाइट हो गया स्ट्रीट ग्रे हो गया और ग्रैविल ग्रे आपको देखने को मिल जाएगा साथी साथ इसमें आपको दो colors और आपको देखने को मिलते हैं जो की है lake blue and rock red इनकी आपको price जो है थोड़ी सी आपको जाधा pay करनी पड़ेगी इसकी जो extra price अगर आप इन दो colors की तरफ जाते हो तो वो है 1,91,401 रुपीज max power इसमें आपको 24.83 PS की देखने को मिल जाएगी 6,500 RPM आपको मिल जाएगा and max torque के बारे मैं आपको बताऊ हो तो इसमें आपको 32 nm का max torque आपको देखने को मिल जाएगा 4,500 RPM में fuel capacity इसमें आपको 15 liters की fuel capacity मिलेगी gearbox में इसमें आपको 5 speed manual gearbox आपको देखने को मिलेगा 0 to 100 इसका acceleration मैं आपको बता देता हूँ तो 10.49 सेकंड इसका 0 to 100 acceleration है and 100 to 0 km प्रतिगंटा की इसमें आप ब्रेक लगाते हो और 100 से 0 आने में इसे करीबन 66.23 मीटर लगेंगे तो दोस्तों ये थी Royal Infield Himalayan BS6 हमारे 5 नमबर पे अब हम लोग चलते हैं हमारे countdown के 4th नमबर पे so now जो हमारे countdown पे 4th नमबर की जो बाइक निकल के आ रही है वो है Bajaj Dominar 400 BS6 लोक्स आप side by side देख सकते हैं Bajaj Dominar 400 इसकी जो आपको X showroom price मैं आपको बता देता हूँ इसकी एक showroom price जो आपको पे करनी पड़ेगी वो है 1,091,751 रुपीज 373.3 cc का आपको engine देखने को मिल जाएगा max power इसमें आपको 40 ps and 8,650 rpm आपको मिलेगी max torque में इसमें आपको 35 nm 7,000 rpm मिलेगा gearbox इसका जो है 6-speed manual है dual channel ABS का आपको support देखने को मिल जाएगा fuel tank capacity इसमें आपको 13 liters की देखने को मिलेगी और colors के बारे मैं आपको बताऊँ तो इसमें आपको एक combination देखने को मिलता है black और green का और एक single color आपको अलग से देखने को मिलता है अगर आप complete black bike चाहते तो आपको black और भी complete black आपको देखने को मिल जाएगी बट जो देखने में अगर मैं बताऊँ तो काफी ज़्यादा अच्छा लगता है black and green ये थी बजाच Dominar 400 BS6 हमारे fourth number पे अब हम लोग चलते हैं हमारी next bike पे जो की आ रही है third number countdown पे KTM 390 Duke B6 ये हमारे third number countdown पे इसकी एक showroom price मैं आपको बता देता हूँ 252928 रुपीज 373.2 cc का आपको इसमें इंजन देखने को मिल जाएगा उसके बाद max power की बात करें तो 43.5 ps की max power मिलेगी 9000 rpm के साथ और max torque में आपको बताऊँ तो 37 nm का max torque देखने को मिलेगा 7000 rpm के साथ gearbox इसका 6 speed manual है इसमें fuel capacity इसकी 13.5 liters की है and dual channel ABS का support आपको मिलेगा and color में से आपको एची color देखने को मिलता है जो की है white so यह थी हमारी third number countdown की bike ktm 390 डुक and now next bike is on our second number countdown is Benelli TRK 502 BS4 यह हमारे second number countdown की bike और इसकी एक showroom price में आपको बता देता हूँ जो की है 5,10,000 and यह जो bike है यह आपको दो variant में आपको देखने को मिल गाएगी जो standard variant है वो है Benelli TRK 502 and जो इसका एक और variant आता है वो है Benelli TRK 502 X इस countdown में हमने select की है Benelli TRK 502 BS6 मतलब standard variant जो की आता है 500 CC के साथ and इसमें आपको max power के बारे मैं आपको बताऊँ तो 47.58 PS की max power मिलेगी 8,500 rpm मिलेगा तो इसमें आपको 46 mm का max torque मिलेगा 6000 rpm के साथ gearbox इसका 6 speed manual है dual channel ABS IS में and इसमें 0 to 100 km प्रतिगंटा की जो आपको acceleration में आपको बताता हूँ तो इसमें आपको 7.29 second इसको लगते है 0 to 100 जाने में and 100 to 0 वापस आने में इसमें 48.29 meters का आपको distance लगेगा fuel capacity इसमें आपको 20 liters की fuel capacity मिलेगी colors में इसमें आपको 3 color variant आपको देखने को मिलते हैं जो की पहला है white, red और grey side by side मैं आपको colors के looks भी दिखाते आ रहा हूँ ये थी हमारे second number countdown पे Benally TRK 502 and now अब हनों चलते हैं अपने first number countdown पे जो की है Kawasa की Ninja 400 इसकी जो आपको एक showroom price आपको देखने को मिलेगी वो है 4,99,000 और ये एक BS4 variant है और ये आती है 400 CC के साथ और इसकी जो max power के बारे मैं आपको बताऊं तो 49 PS का आपको max power मिलेगा 10,000 RPM के साथ और max torque इसमें आपको 38 NM का max torque मिलेगा 8,000 RPM के साथ gearbox इसमें आपको 6 speed manual gearbox मिलेगा dual channel ABS का आपको support मिल जाएगा and 0 to 100 km प्रती घंटा अगर आपको मैं बताऊं तो ये 5.4 second में आपको 0 to 100 जाती है and 100 to 0 वापस आने में इसको करीबन लगता है 3.6 second fuel capacity में इसमें आपको 14 liters की fuel capacity देखने को मिलेगी colors में इसमें आपको 2 wind देखने को मिलते हैं जो कि है spark black and green जो कि आपने background में देखी ही होंगे so my friends ये थी आज के list जिसमें मैंने आपको बताया top 5 best bike जो आपको देखने को मिल सकती है 350 cc से लेके 500 cc तक and अगर आप कोई bike लेने की planning कर रहे जो कि आपको चाहिए थी 350 से लेके 500 cc के बीच में तो now I hope कि अगर आपको पता चल गया होगा कि आपको कौन सी bike select करनी है अगर आपको कोई budget का ऐसा कोई issue नहीं था and साथे साथ मैं आपसे ये भी hope कर सकता हूँ कि आपको मेरा ये आज का वीडियो पसल दाया होगा और अगर आपको नहीं पता है ये हमाया चैनल का first वीडियो है so I hope कि आप सच मुझ मेरे इस वीडियो को पसंद करोगे and प्लीज मुझे comment करके जरूर बता देना कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा अपना feedback जरूर देना जिससे मैं अपने content को और improve कर सकूँ और अगर कोई गलती हो गई हो मुझे वीडियो में तो please उसके लिए sorry आप मुझे correct कर सकते हो नीचे comment करके and एक main चीज मैं आपको बता दो अगर मुझे कोई वीडियो में गलती होती है तो अगर मुझे वो गलती पता चलती तो मैं description में उसे link देता हूँ तो description चेक करना प्लीज मत भूला करो and इसी तरह इस वीडियो को like करना, share करना और channel को subscribe करना भी मत भूला notification bell जिससे आप मेरे notifications को miss ना करो अब मैं मिलता हूँ आपको किसी और वीडियो के साथ सब तक लिए bye bye and take care